दिसंबर उन्नीस सौ छप्पन की बात है। यह हिंदी चीनी भाई भाई का दौर था और चीन के प्रीमियर जो एनलाई भारत के दौरे पर थे। यहाँ उनके कार्यक्रम में Indian Statistical Institute कलकत्ता की विजिट भी शामिल थी। I S I इसका नाम है, शॉर्ट फॉर्म। आधे घंटे का कार्यक्रम ऐसा खिंच गया लेकिन कि एनलाई के और बहुत सारे अपॉइंटमेंट्स धरे के धरे रह गए। हुआ यूं कि I S I में एनलाई को एक प्रेजेंटेशन दिखाया गया जिसमें डेटा को इकट्ठा करने और उसके एनालिसिस का तरीका बताया गया था। इस प्रेजेंटेशन से एनलाई का दिमाग ऐसा घूमा कि वो वहीं टेबल पर जम गए और उन्होंने कहा कि जब तक मेरे सारे क्वेश्चंस का जवाब नहीं मिल जाएगा तब तक मैं हिलूंगा नहीं। ऐसा क्यों कह रहे थे एनलाई? दरअसल चीन में हालात तब अच्छे नहीं थे, कम्युनिस्ट क्रांति की शुरुआत हुई थी, लेकिन हर चीज़ केंद्र से तय हो रही थी। मसलन कहाँ कितना उत्पादन होगा, कहाँ कौन सी इंडस्ट्री लगेगी वगैरह। लेकिन ये सब तय करने के लिए ज़रूरत थी डेटा की, कहाँ कितनी मांग है, कितना आउटपुट वगैरह जानना था। लोगों की चीन के पास कोई कमी नहीं थी, तो घर घर से डेटा तो इकट्ठा कर लिया उन्होंने। लेकिन फिर एक दूसरी दिक्कत खड़ी हुई कि इतने सारे डेटा को क्रंच कैसे किया जाए, उसका विश्लेषण कैसे हो। ये सब भूसे में सुई खोजने के जैसा था। चीन के स्टैटिस्टिशियन इस सवाल को लेकर इतने परेशान थे। एनलाई का I S I का दौरा भी इसीलिए तय किया गया था। यहाँ उन्नीस सौ चालीस के दौर में ही कृषि उत्पादन से लेकर चाय पीने की आदतों तक को लेकर के डेटा इकट्ठा किया जा रहा था और इस बेहतरी और बारीकी के साथ किया जा रहा था कि हेरोल्ड होटलिंग नाम के माने हुए स्टैटिस्टिशियन ने तब कह दिया था कि सैंपलिंग की तकनीक जो भारत में विकसित हुई है, अमेरिका या कोई भी देश उसकी सटीकता की बराबरी नहीं कर सकता। भारत में सांख्यिकी के इस मॉडल की शुरुआत करने वाले थे Prasanta Chandra Mahalanobis. कौन थे ये, कैसे शुरुआत हुई सैंपल सर्वे की जिसकी मदद से आज इक्कीसवीं सदी में भी इलेक्शन के रिजल्ट से लेकर जी डी पी की गणना की जाती है, जानेंगे आज के एपिसोड में। नमस्कार, मेरा नाम है Nikhil और आप देख रहे हैं तारीख, जिसमें हम सुनाते हैं उस तारीख से जुड़ी भारत की ऐतिहासिक कहानियां। आज अट्ठाईस जून है और आज की तारीख का संबंध है स्टैटिस्टिक्स या सांख्यिकी से।
Brought to you by Kuku F M. Download the app now.
शुरुआत से पहले आपको ये बता दें कि इस तारीख के इस एपिसोड के साझेदार हैं कुकू एफ एम ऐप, जो लाए हैं लल्लनटॉप के दर्शकों के लिए एक खास ऑफर। कुकू एफ एम ऐप का Premium subscription लेने वाले पहले पाँच सौ लोगों को मिलेगा पचास फीसद का डिस्काउंट। इसके लिए आपको इस्तेमाल करना है एल टी फिफ्टी ये कोड। इस ऐप पर आपको मिलेंगे जाने माने वर्ल्ड लीडर्स की जीवनियां, ढेरों उपन्यास और कई तरह की ऑडियो बुक्स। याद रखिए एल टी फिफ्टी कोड सिर्फ पहले पाँच सौ सब्सक्रिप्शंस पर ही लागू होगा। बाकी जानकारी जो आप चाहते होंगे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी, लिंक है उसको क्लिक कीजिएगा। लौटते हैं किस्से पर स्टैटिस्टिक्स के। पहले जानते हैं उस व्यक्ति के बारे में जिससे भारत में सांख्यिकी का पितामह माना जाता है। नाम है Prasanta Chandra Mahalanobis या पी सी एम, जो नाम उन्हें उनके कलीग्स ने दिया था। उनतीस जून अठारह सौ तिरानवे को Mahalanobis की पैदाइश हुई। आज के हिसाब से बांग्लादेश के बिक्रमपुर में, तब भारत ही था। कलकत्ता में शुरुआती पढ़ाई के बाद प्रेसिडेंसी कॉलेज से ग्रेजुएशन किया। दिग्गजों की छाया में पढ़ाई की। जगदीश चंद्र बसु और प्रफुल्ल चंद्र रे जैसे लोग Mahalanobis के शिक्षक होते थे।
इसके अलावा कॉलेज में जूनियर थे मेघनाथ साहा और नेताजी सुभाष चंद्र बसु। उन्नीस सौ बारह में फिजिक्स से बैचलर्स की डिग्री ली और आगे पढ़ाई के लिए चले गए लंदन। इत्तेफाक ऐसा बना कि लंदन में एक ट्रेन छूट गई और किंग्स कॉलेज कैम्ब्रिज में एक दोस्त के साथ वो रहने लगे। यहां उन्हें कौन मिला, गैस कीजिए, श्रीनिवास रामानुजन। यहां रहते हुए ऑक्सफोर्ड की एक पत्रिका बियोमेट्रिका से बायोमेट्रिका से उनका राब्ता हुआ। पत्रिका सांख्यिकी पर लेख छापती थी। अब इसमें रुचि जागी तो पीसीएम को एहसास हुआ कि वेदर फोरकास्टिंग से लेकर एंथ्रोपोलॉजी के क्षेत्र में सांख्यिकी का इस्तेमाल अच्छे से हो सकता है। बस फिर क्या था, वापस भारत लौटते हुए जहाज में बैठे Mahalanobis हाथ में कॉपी लिए सांख्यिकी की प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर रहे थे। कलकत्ता में प्रेसिडेंसी कॉलेज में काम करते हुए Mahalanobis को ऐसे लोगों का साथ मिला जो सांख्यिकी के क्षेत्र में अच्छा इंटरेस्ट रखते थे। सत्रह दिसंबर उन्नीस सौ इकतीस को Mahalanobis ने प्रमथा नाथ बैनर्जी, Nikhil रंजन सेन और आर एन मुखर्जी के साथ मिलकर Indian Statistical Institute I S I की शुरुआत की। साल उन्नीस सौ तैंतीस में I S I का पंजीकरण हुआ और संस्था ने सांख्य नाम की एक पत्रिका भी शुरू की। साथ ही लोगों को सांख्यिकी में ट्रेनिंग देना शुरू किया। धीरे धीरे I S I Bharat में डेटा इकट्ठा करने और उसका विश्लेषण करने का प्रीमियर इंस्टीट्यूट बन गया, आज भी है। सांख्यिकी के क्षेत्र में दो महत्वपूर्ण खोजों का श्रेय भी Mahalanobis को जाता है। इनमें से एक है Mahalanobis distance और दूसरा है सैंपल सर्वे की शुरुआत। पहले समझते हैं कि Mahalanobis distance क्या है। स्क्रीन पर आप एक ग्राफ देख रहे हैं। मान लीजिए एक्स एक्सिस पर उम्र है और वाई एक्सिस पर वजन। तो आपने कई सारे लोगों का डेटा लिया और इस ग्राफ पर प्लॉट कर दिया। अब डेटा जो इकट्ठा होगा वो एक अंडाकार सा शेप लेगा, यानी पांच फुट के व्यक्ति का वजन पचास किलो से लेकर सात फुट के व्यक्ति का वजन एक सौ बीस किलो, इस सभी डेटा यहां मौजूद होगा। जरूरी नहीं कि एक हाइट से सब लोगों का वजन एक जैसा आपको मिल जाए, लेकिन ये दोनों वेरिएबल्स एक दूसरे पर कुछ हद तक निर्भर करते हैं, जानते ही हम। यानी लोगों का वजन क्या होगा ये कुछ हद तक उनकी हाइट पर भी निर्भर करता है। ऐसे डेटा को कोरिलेटेड डेटा कहा जाता है। अब सवाल यह है कि आप कोई भी डेटा क्यों इकट्ठा करते हैं? इसलिए कि मॉडल बनाकर आगे प्रिडिक्ट कर सकें, यानी इस डेटा की मदद से हम किसी निश्चित हाइट के व्यक्ति के निश्चित वजन की गणना कर सकते हैं। यह हंड्रेड परसेंट सही नहीं हो सकता, लेकिन यही डेटा एनालिसिस का उद्देश्य है कि इस गणना को हम कितना सटीक कर पाएं, कितने करीब पहुंच पाएं। जितना बेहतर मॉडल उतना बेहतर प्रेडिक्शन होगा। आज यानी इक्कीसवीं सदी में गूगल आदि इसी तकनीक से बिग डेटा का इस्तेमाल उपभोक्ता के व्यवहार को प्रिडिक्ट करने के लिए करते हैं कि आप स्क्रीन पर जो देख रहे हैं उससे वो अंदाजा लगा लेते हैं कि आपको कौन सी चॉकलेट पसंद है, उसका ऐड आपको दिखाएंगे। वो कैसे होता है? एग्जैक्टली वैसे जैसे हमने आपको थोड़ी देर पहले बताया। अब आप इस स्क्रीन पे देखिए, आपको दो बिंदु दिख रहे हैं, ग्राफ टू जिसका नाम हमने दिया है, एक लाल और एक पीला। साधारण तौर पर देखा जाए तो इनमें से जो बिंदु सेंटर से जितना सटीक नजदीक होगा, सटीक होने की उसकी प्रोबेबिलिटी उतनी अधिक होगी। स्क्रीन पर दिए ग्राफ में लाल बिंदु केंद्र से ज्यादा नजदीक है, यानी इस बिंदु पर जितनी हाइट है उतना ही वेट होने की संभावना ज्यादा होनी चाहिए।
लेकिन कोरिलेटेड डेटा में ऐसा नहीं होता हमेशा। अब पीला बिंदु देखिए, ये केंद्र से ज्यादा दूर है, लेकिन इस बिंदु पर जो हाइट है उतना वेट होने की प्रोबेबिलिटी ज्यादा है, यानी ये ज्यादा सटीक भविष्यवाणी करता है। यही है Mahalanobis distance, जो कोरिलेटेड डेटा में गणना की सुविधा प्रदान करता है, खासकर तब जब वेरिएबल्स का माप अलग अलग हो। जैसे हमारे उदाहरण में वजन का माप किलो है और लंबाई का माप मीटर। सरल भाषा में समझने के लिए हमने बहुत सारी चीजों को इग्नोर किया है, इसलिए गणित के ज्ञानी किसी भूल चूक के लिए हमें माफ करें, इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करना पड़ा। अब एक और दिलचस्प कहानी सुनिए। Mahalanobis distance की खोज तब हुई थी जब Mahalanobis यूजेनिक्स पर शोध कर रहे थे। नस्ल भेद से प्रेरित विज्ञान, जिसमें नस्ल के आधार पर लोगों की स्टडी की जाती है। Mahalanobis तब कलकत्ता के एंग्लो इंडियंस पर शोध कर रहे थे, ये देखने के लिए कि उनकी खोपड़ी का औसत आकार बंगाल के हिंदुओं से कितना अलग या समान है। इन्हीं तरह की स्टडीज को यूजेनिक्स कहते हैं। पहले यू एस में इस्तेमाल हुआ, उसके बाद जर्मनी में भी इस तरह के स्यूडो साइंस को इस्तेमाल करने की कोशिश हुई थी। हम वहां नहीं जा रहे हैं, वापस Mahalanobis के किस्से पर आते हैं। इस शोध के स्पॉन्सर ये स्थापित करने की कोशिश कर रहे थे कि कलकत्ता के एंग्लो इंडियन लोग बंगाल की उच्च जातियों के यूरोपियन लोगों से शादी करने का परिणाम थे, यानी इन लोगों का रिश्ता ऊंची जातियों से था। इस शोध के दौरान दो डेटा सेट्स को कंपेयर करने के दौरान ही Mahalanobis ने Mahalanobis distance की खोज की थी। अब जैसा कि हमने आपको बताया, यूजेनिक्स जंक विज्ञान साबित हो चुका है, विज्ञान नहीं होता है। लेकिन Mahalanobis distance का इस्तेमाल मौसम की भविष्यवाणी से लेकर मशीन लर्निंग और बिग डेटा के विश्लेषण में किया जाता है। दूसरी चीज की शुरुआत का श्रेय Mahalanobis को जाता है, वो है सैंपल सर्वे की शुरुआत। सैंपल सर्वे यानी एक बड़ी जनसंख्या में से कुछ लोगों को सैंपल के रूप में स्टडी करना और उससे पूरी जनसंख्या के बारे में अनुमान निकालना। इलेक्शन से लेकर तमाम जगह आपने सैंपल सर्वे का इस्तेमाल देखा होगा। अब सवाल ये कि सैंपल सर्वे की शुरुआत में ऐसा क्या क्रांतिकारी था। अब ये बात भी एक उदाहरण से समझते हैं। मान लीजिए कि आप डोनाल्ड ट्रंप हैं, इलेक्शन में खड़े होने वाले हैं। अब आप जीतेंगे कैसे, इसके लिए आपको जनता का मत समझना होगा। अब आप ये कैसे जान सकते हैं? पूरे अमेरिका की जनता से जाकर आप नहीं पूछ पाएंगे कि वो किस मुद्दे पर वोट देंगे। इसके लिए आपको एक सैंपल लेना होगा। अब कितना बड़ा सैंपल चाहिए? इतना कम भी नहीं होना चाहिए कि डेटा गलत आ जाए, और ना ही इतना ज़्यादा होना चाहिए कि सर्वे कराने में ही सारा वक्त और पैसा आपका खर्च हो जाए। और इसीलिए सांख्यिकी के नियमों के तहत सैंपल साइज बनाया जाता है, सैंपल साइज कैलकुलेट किया जाता है, जिसके लिए बाकायदा एक गणितीय फॉर्मूले का उपयोग होता है। और इस फॉर्मूले में जनसंख्या साइज से लेकर मार्जिन ऑफ एरर और आपको सर्वे के उत्तर पर भरोसा कितना है, इसका भी ख्याल रखा जाता है। स्क्रीन पर छपे ग्राफ पे आप अपनी नज़र डालिए, आप अलग अलग सिचुएशन में सैंपल साइज क्या होगा देख सकते हैं। अब एक महत्वपूर्ण चीज़ आप पूछ सकते हैं कि इसमें खास क्या है। सौ लोगों से जाकर के बात करो और पता लग जाएगा कि माहौल क्या है।
बस यहीं से सारा खेल शुरू होता है। अगर आप यूं ही जाकर सौ लोगों से पूछ लेंगे तो ये तरीका वैज्ञानिक नहीं होगा, क्योंकि इस दौरान आप सैंपल में विविधता का ध्यान नहीं रख पाएंगे, डाइवर्स नहीं होगा सैंपल। इसके लिए आपको प्रत्येक आयु ग्रुप, लिंग, जाति आदि धर्म का सैंपल आपको रखना पड़ेगा ताकि पूरी जनसंख्या का रिप्रेजेंटेशन मिल सके। वरना आप मैखाने के पास जाकर सैंपल सर्वे करेंगे तो लगेगा कि पूरी दुनिया ही शराब पीती है। इसीलिए सैंपल सर्वे का बड़ा महत्व है। हर साल बजट से पहले पूरे देश का आर्थिक सर्वे कराती है सरकार। अब सरकार हर घर जाके तो पूछ नहीं सकती है, इसीलिए सांख्यिकी के नियमों के अनुसार एक सैंपल का चुनाव करके ये काम किया जाता है। और इसके लिए भारत में N S S O यानी National Sample Survey नाम की एक संस्था है, ऑर्गेनाइजेशन। चूंकि एक सर्वे में मार्जिन ऑफ एरर की संभावना रहती है, इसलिए सरकार अलग अलग संस्थाओं के माध्यम से सैंपल सर्वे कराती है, लेकिन सबके लिए आधार सांख्यिकी के नियम ही होते हैं, जिनसे सरकार अलग अलग योजनाओं पर किए जाने वाले खर्च का निर्धारण करती है। ये कैलकुलेट करती है कि किस मद में ज़रूरत कितनी है। चूंकि संसाधन सीमित है, इसलिए बिना सर्वे किए काम नहीं हो सकता। अब वापस Mahalanobis की कहानी पर चलते हैं। आज़ादी के बाद प्रधानमंत्री नेहरू ने Mahalanobis को योजना आयोग से जोड़ा। कुछ समय बाद Mahalanobis योजना आयोग के सदस्य के साथ साथ पचास के दशक में हिंदुस्तान के सबसे अहम व्यक्तियों में से एक बन गए। साल उन्नीस सौ उनचास में Mahalanobis ने national sample survey office N S S O और केंद्रीय सांख्यिकी संगठन सी एस ओ की स्थापना करने में सरकार की मदद की, गाइड किया। N S S O ने साल उन्नीस सौ उनचास में अपना पहला सर्वे किया, जो तब दुनिया में अपनी तरह का सबसे बड़ा सर्वे था। इसके लिए अठारह सौ गांवों के एक लाख परिवारों का सर्वे किया गया, जिसके बाद परिवार आधारित सर्वे का N S S O का तरीका पूरी दुनिया में एक स्टैंडर्ड बना। प्रधानमंत्री नेहरू ने उन्हें दूसरी पंचवर्षीय योजना की कमान भी सौंपी। तब फाइव ईयर प्लान्स बनते थे हमारे यहाँ। उन्नीस सौ चौवन में Mahalanobis ने दूसरी पंचवर्षीय योजना का ड्राफ्ट आयोग को दिया, योजना आयोग को, जिसके बाद दूसरी पंचवर्षीय योजना के दौरान Mahalanobis मॉडल को अपनाया भी गया। इसके तहत भिलाई और दुर्गापुर स्टील प्लांट की शुरुआत हुई। साथ ही एटॉमिक एनर्जी कमीशन और Tata Institute of Fundamental Research T I F R जैसे संस्थानों की शुरुआत हुई। कॉन्सेप्ट यहीं से आया। दूसरे Planning Commission का पूरा जोर औद्योगिकरण पर था। इस मॉडल में लेकिन कई सारी खामियां भी थीं, तमाम दूसरी चीजों के ही तरह। मसलन अत्यधिक आयात के चलते चालू वित्तीय घाटा बढ़ गया और मुद्रास्फीति में भी बढ़ोतरी हुई, यानी महंगाई में इजाफा हुआ। Mahalanobis जीवन पर्यंत I S I के डायरेक्टर बने रहे। दुनिया भर में उन्हें पुरस्कारों से नवाजा गया। मसलन उन्नीस सौ पैंतालीस में लंदन की रॉयल सोसाइटी ने उन्हें अपना फेलो नियुक्त किया। उन्नीस सौ बावन में पाकिस्तान सांख्यिकी संस्थान ने फेलोशिप प्रदान की। उन्नीस सौ सत्तावन में ही उन्हें अंतर्राष्ट्रीय सांख्यिकी संस्थान का मानद अध्यक्ष भी बनाया गया और साल उन्नीस सौ अड़सठ में भारत सरकार ने उन्हें पद्म विभूषण से सम्मानित किया। आज ही के दिन यानी अट्ठाईस जून को साल उन्नीस सौ बहत्तर में उनका निधन हो गया था। साल दो हज़ार छह के बाद उनके जन्मदिन को राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस के रूप में मनाया जाता है। आज के एपिसोड में इतना ही। तारीख के अगले एपिसोड में फिर से मुलाकात होगी। तारीख के इस एपिसोड को लिखा था हमारे साथी कमल ने और कैमरे पर रिकॉर्ड किया था हमारे दोस्त जतिन ने। देखते रहिए the Lallantop.